नमस्कार मित्रो मैं नितिन आपका सरकारी सनिलो यूटूब चैनल पर स्वागत करता हूँ आज मैं आपको जीन प्याजे का सिध्धान पड़ाऊंगा जिससे हर टीचर रिक्रूमेंट में आपको एक नएक कोशन मिलता है मैं आपको पूरी कोशिस करूंगा विस्तार से समझ दे रहा हूं उसके वाद मैं इसके अंदर जितने वी टोपिक आते हैं उनको मैं परिवासाओं को समझाओंगा तो जीन प्याजे ने हमारी चार अवस्ताएं दी थी ठीक है और उम्र उसमें बंदता थी उम्र की बंदता थी उसमें और विसेश्ताएं तो जो मैंने ये बनाया है उसमें आप देखिए कि पहली जो अवस्ता थी जो पहली वस्ता थी वो क्या थी हिंदी में इंद्रिय जैनित गामक अवस्ता अत्व विसेस्ता होती है बालक की समस्त क्रियाएं सम्मेदी अंगों अत्वा ग्यानेंद्रियों द्वारा संचालित होती है इसी में हमारा क्या आता है इसी स्टेज में हमारे बस्तु इस्ताइत्व आता है और यानि अंगोठा चूसनावी इसी स्टेज में आता है इसी अवस्ता मे इसकी विसेस्ता क्या है इसकी विसेस्ता संके तता चिन्नों के द्वारा बातों को समझना देखो दो साथ साल का बच्चा होता है तो वो संके तता चिन्नों के द्वारा ही तो बातों को समझता है तो इसकी यह चीज है इसमें जो कोशन बन जाते हैं अधिकतर इसी तरह से बन जाता है तीसरी जो अवस्ता है हमारी मूर्थ सक्रियात्मक अवस्ता वो चलती है हमारी सास से ग्यार है तो इसमें क्या पिसेस्ता चात्र में होती है बच्चे में होती है वो प्रितच बस्तूओं एव घटनाओं के बारे में सोचना एव बस्तूओं को पैचान कर वर्गी करड़ करना स्टार्ट कर देता है कहने का मतलब बच्चा इसमें चीजों को भिवेत कर लेता है और उनका बाटना स्टार् सुझे कि मूर्ध सक्रियात्मक अवस्ता की 900 सीमा क्या है है वह सास से 11 उसके बाद जो चौत देखंव मूर्ध सक्रियात्मक अवस्ता का दूस्रा नाम भी क्या है दूसरा नाम है अनौप 30 कवस्ता मेंक अबस्ता जो ग्यारे से पंद्नाओं के बारे में तरक इव चंतन करना समूमें जुडकर काम करना आधर्स चंतन करना अब फर्क कोषन इस से बनता है कि जो बस्तु हमारे सामने नहीं है और बच्चा तरक कर रहा है चिंतन कर रहा है वो कौन से वस्ता है वो हमारी चौती वस्ता है अमूर्थ सक्रियात्मक अवस्ता में क्या होता है मूर्थ सक्रियात्मक अवस्ता में हमारे चीज सामने होने चाहिए जो बच्चा हो जिसकी उम्र साथ से ग्यारह होती है वो जब तक उसके सामने चीज नहीं होगी वो तरक चिंतन नहीं कर पाएगा तो अब हम विस्तार से पढ़ते हैं बिल्कुल प्याजे ने कौन सा सिद्धान दिया था प्याजे का संग्यानात्मक विकासिद्धान था कौन सा था संग्यानात्मक विकासिद्धान अब डाक्टर जीन प्याजे 1896 में इनका जनम हुआ था और 1980 में इनकी मृत्ति हुई थी ये एक स्विस मनोव बिग्यानिक थे ये पूछा गया है ठीक है न तो इस पर मैं अंडरलाइन कर दे रहा हूं तो जीन पर आजे कहां के थे ये स्विस मनोव बिग्यानिक थे और मूल रूप से एक प्राणी बिग विग्यानिक के रूप में प्रिसिद्धी दिलवाई थी प्याजे ने फ्रांस के विनेट के साथ मिलकर साइमर नाम आपने सुनाओ जिन्होंने आई क्यू के बारे में जा थे उनके साथ मिलकर कई बरसों तक कार किये उसके बाद के बुद्धी के विशय अपना कि दिया सबसे अच्छी बात प्याजे ने कोशन पूचा जाता है कि प्याजे के ने जो चारी सिद्धा दी इसमें बच्चा एक भी स्टेप छोड़ नहीं सकता यानि स्वेप नहीं कर सकता चात्र को बच्चे को यह चारों अवस्ताओं से गुजनना पड़ेगा ठीक है उन् खंडन किया ऐसा नहीं है कि जिसके मावाप इंटेलिजेंट बुद्धिमान है उनका बच्चा जन्मजास से ही बुद्धिमान होगा इन्होंने उस चीज का खंडन किया था तो फिर उन्होंने आगे वाता है जैसे जैसे बालक की आयू बढ़ती है वैसे वैसे उसका कारश जितन भी बढ़ता है और बुद्धि का विकास भी संबब होता है जैसे जैसे हमने देखा है हमारी उम्र बढ़ती जाती है हम हमारा विकास होता जाता है हमने देखा होगा पहले हम फर्स्ट क्लास में पढ़ते हैं पहली में फिर दूसरी में पहली में हमें एवी सीडी चो यह वैसे वैसे जटल संपत्यों को भी सीखता है जैसे जैसे हमारी आयू बढ़ेगी वैसे ही वैसे हम समस्याओं का समाधान भी करना सीख जाएंगे यह जीन प्याजे ने कहा था और उन्होंने क्या कहता बातावर्ड यह किरियाओं का योगदान सीखने आदेगम में महतपूर होता है प्याजे यह भी कहते हैं कि सीखना कोई आंत्रिक किरिया नहीं है यानि किसने कहा है कि सीखना कोई आंत्रिक किरिया नहीं है यह कोशन मनेगा यह क्या है जीन प्याजे बल्कि ये थोड़ा चोटा डंडा लग गया है इसे टाइपिंग में गलती हो गई है बल्कि ये एक बोधिक प्रिक्रिया होती है तो जो सीखना क्या होती है ये एक बोधिक प्रिक्रिया होती है सीखना एक संपत्ति निर्माण करना होता है और निर्माण करने की ये प्रिक्र गर क्लास में बच्चों करते जो गिंटि हम अगे की अवस्ता है कि यह सीखते रहते हैं। और जैसे जैसे बालक की आयूवड़ती है तो उसका अनुवब भी बढ़ता है और वह अपनी बुद्धी से जटिल संपत्यों का निर्मार करता है यानि क्या चात्र जटिल संपत्यों का निर्मार कर सकता है हां कर सकता है समय के जैसे जैसे उसकी आयूवड़ेगी वह उसके बालक की सत्य बारे में चिंतन करने की सक्क्टि परीगप्ता इसतर और अनुवाव की अंते यावादी बिचार तरा का नाम भी दिया था उन्हों नहीं ऌट नाम दिया तक पूछाज जाता है। यह कोशन मनता है कि día अंतिक क्रियाबादी विचारधारा का नाम किस ने दिया तो जो हमारे मनुभग्यानिक जीक ए जीन प्याजे सुिस सोये थे उन्योंने का है और कुछ मनुभग्य। toxicity संप्रते निर्मान का सिद्धांतवी कहा है कुछ जो मनुब्य अग्यानिक थे इनके अलावा भी उन्होंने इसे क्या कहा है संपर्ते निर्माण का सिद्धान्त भी कहा है अब संग्यानातवक विकास सिद्धान्त के पद प्याजे ने कई सारे पद दिये थे इसमें कई अवस्ताएं दीती उनको हम विस्तार से पढ़ते हैं अपने संग्यानातों विकास के सिदनात में प्याजे दो पदों का प्योग करते हैं संग्टन और अनकूलन हलाकि इन पदों के अलावा भी प्याजे ने कुछ कुछ अन्य पदों पर परवी अपनी ब्याक्या दिया या संग्यानत विकास के वारे में उन्होंने कहा है तो हम पहला जो पद है उसके वारे पढ़ेंगे वह है अनकूलन इसे अड़ाप्टेशन कहते हैं तो अनकूलन पर उन्होंने क्या कह था प्याजे के अनुसार के साथ समायोजन की प्रवर्ति जनमजात होती है हमने देखा है जिस बातवर्ण में हम रहते हैं उसी के अनुसार हम ढ़ल जाते हैं उसी के अनुसार चात्र भी ढ़ल जाता है बच्चे की इस प्रवर्ति को अनकूलन कहा जाता है जैसे कि एक एक चात्र है घर में आपने च उससे उसने क्या किलिया समायोजण कर लिया उस ढुतार में डlocks तो आंगे क्या कहा है फ्यारग्ेयां वालिक अनुकरिंशन करने लगता है जैसें बानग स्टार्टिंग करता हैं अपने घर में ही देखो जैसे घर में सारे बात करते हैं अगर हिंदी में बाते कर रहे हैं घर में तो जो चात्री या बच्चा होगा वो हिंदी में ही बात करे हैं इंग्लिस में नहीं करेगा अगर उसकी फैमिली में घर में इंग्लिस में बात हो रही है तो वो इंग्लिस में ही बाते करने लगेगा तो वो बच्पन स इसे ही अनकूल चीजों को सीखने लगता है जब कोई बच्चा बातर में किसी उद्धीपक परिस्तितियों के सामने सामने होता है कि उस समय उसकी विभिन मानसिक क्रियां अलग अलग कार ना करके एक साथ संग्डित होकर कार करती है कार यानि इस लाइन का मतलब हुआ कि जब बात यानि कुछ काम हो रहा है तो वो उसी चीज पर एक तरह से अपने आपको संग्डित कर लेता है उसी चीज को सीखने का प्रेतन करता है और ग्यान अर्जित करता है यह किरिया हमेशा मानसिक इस तर पर चलती है यानि जब भी हम के पाद हम फिजीकल काम उसे करना स्टट करते हैं we gotta do mate के साथ मनुष्ष जो संवंद्ध होता है संगतन आंत्रिक क्रूप से प्राव Ahora रूप से प्राव्यत करता है और पूचा जाए बात अकर हमारे मांसिक विकास को कैसे प्रावाइद करता है वोँ आंत्रिक करता जबकि अनुकूलन भारी रूप से जो अनुकूलन होता है वो भारी रूप से प्रवाब डालता है प्याजे ने अनुकूलन की प्रिक्रिया को महत्पूर माना है जीन प्याजे जी ने अनुकूलन की प्रिक्रिया को बहुत महत्पूर माना तता इसके बारे में भी उन्होंने दो भागों में बाठा है तो उन्होंने दो उप भागों में बाठा यानि आत्म साथ करड़ जिसे assimilation कहते हैं एक समंजन जिसे accommodation कहते हैं या हिंदी में दूसरा नाम है समायोजन क्या नाम है दूसरा समायोजन अब हम आत्म साथ करड़ के वारें पढ़ते हैं कि यह होता क्या simulation आत्म साथ करड एक ऐसी प्रिक्रिया है जिसमें बालक किसी समस्या का समाधान करने के लिए पहले सीखी कोई वजुनाओं या मांसिक प्रिक्रियाओं का साल लेता है कहने का मतलब जब वो कोई ग्यान पहले से सीख चुका होता है यानि पेरेसों से कुछ चीज़ों पता है और समस्या समाधान करने के लिए उन चीज़ों का यूज़ करता है उस ग्यान का यूज़ करता है वो है आत्मसाथकरड या एक जीप बिग्यानिक प्रिक्रिया है अगर कोई आपसे पूछता है आत्मसाथकरड कैसी प्रिक्रिया है ये जीब बेग्यानिक प्रिक्रिया है आत्मसादकरण को हम इस उदार के माद्यन से भी समझ सकते हैं कि जब हम बोजन करते हैं तो मूल रूप से बोजन हमारे भीतन नहीं रह पाता है बलकि वोजन से बना हुआ रक्त हमारी मास्पेसियों में इस प्रिकार समा जाता है कि जिससे हमारी मास्पेसियों की सरचना का आकार बदल जाता है इससे ये बात इसपस्ट होती है कि आत्म साथकरड की प्रिपिया से सरचनात्मक परिवर्तन होता है देखो अगर आपसे पूछता है कि संराजनात्मक परिवरतन किस से होता है किस पिक्रिया के द्वारा होता है वो होता है हमारा एसिमिलेशन यानि हिंदी में कहेंगे आत्म साथकरण के द्वारा होता है फिर प्याजी जी नहीं क्या कहा है प्याजे के सब्दों में नए अनु पहले से हैं जैसे कि हमें कैसे ग्यान है जैसे कि हमने देखा कि ताजमेल ताजमेल क्या है ताजमेल हमारा white color का है मगर अगर कोई कहता है कि pollution या producer की वज़े से उसका color change हो रहा है तो हम change कर लेते हैं कि हाँ उसका color भी white से गंदा हो सकता है नहीं सपेश से गंदा हो सकता है change color हो सकता है तो यानि अनुवब के द्वारा हमने जो परिवरतन लाते हैं अपने ग्यान में उसे आत्म साथ करड़ ही कहते हैं जिससे वह पुराने अनुवब के साथ मिल जूल कर संग्यान के नए ढाचे के पैदा करना पड़ता है इससे बालक के नए अनुवब को परिवरतन होता है जैसे ही हमने ने ग्यान के जरिये से पुराने ग्यान के जरिये से कुछ चीजों में अपने चिंतन में हम परिवरतन करना जैसे हिस स्टाट करते हैं वो भी हमारा आत्म साथ कर कहता है अब यह कोशन कैसे आता है सिमिलेशन का यह हमें पता करना पड़ेगा जैसे कि एक मैं आपको कहानी से सुनाता हूं कि एक बच्चा है पहले ये डोगी एक कुता है अगर वो सोचता कि कुत्ते की चार टांगे होती है उसके द्वारा यानि उसने सोच लिया या किसी ने बता दिया कुत्ते की चार टांगे होती है तो वो क्या कहता है कि कुत्ते की चार टां यानि आत्मसाथकर्ड यानि उसने ज्ञान के जरिये से किवल बस यह पता कर लिया कि चार जो जिसमें जिसकी चार टांगे होती है वो हमारा डौगी होता है यानि कुटा होता है उसके बाद हम चलते हैं दूसरे पर समायोजन या जिसे एक्कोमेडेशन कहते हैं यानि इसी में आपको एसे भी समझा देता हूं एक पैं है अगर हम पैन पैन कोई चल रहा है और एक ही कमपनी के पैन है हम चला रहे हैं तो वह एसिमिलेशन है अगर एक्कोमेडेशन में क्या होका देखो कि इसके बाद हम संग्यानात्मक्स रचना जिसे कोगनेटिक स्ट्रक्च्चर कहते हैं उसके बारें पढ़ते हैं प्याजे के क्या है प्याजे के अनुसार संग्यानत्मक्स रचना से तात्पर बालक का मानसिक संगठन से अधार्त बुद्धी में सनलप्ति विवनी क्रियां जैसे पृत्यची कर्ड इस्मर्ति चिंतन तर्क इत्यादी ये सभी संग्यटित होकर कारे करते हैं तो बुद्धी में संग्यटन का ही पड़ाद है क्यों कि मैं क्षुद टैपिंग करते हूं तो हो जाती है अब पूछा जाता है कि mental operation क्या होता है मांसिक सक्रिया किसे कहते हैं बालक द्वारा समस्या समाधान के लिए किये जाने वाले चिंतन को ही मांसिक क्रिया कहते हैं देखो कितना अच्छा है बालक द्वारा यह कोशन यहां से बनते हैं बालक द्वारा समस्या समाधान के लिए किये जाने वाले चंतन को ही हम मांसिक्त सक्रिया कहते हैं इसकीम्स क्या होती है इसकीम्स यह बालक द्वारा समस्या समाधान के लिए किये चंतन अव्यक्त अविव्यक्त रूप होता है अतार्थ मानसिक संक्रियाओं का अविव्यक्त रूप ही इसकीम से यानि किसी काम करने के लिए जो हमारे पास तत्थ होते हैं उनको कहते हैं schemes और schema ये तो कही बार पूछा गया schema किसे कहते हैं, schema होता एक ऐसी मांसिक सरचना जिसका सामानी करण किया जा सके यानि जिसका यानि दूसरी भासा में से ये भी कह सकते हैं सूचनाओ सूचनाओ का भंडार सूचनाओ का भंडार उसे भी हम कहते हैं जैसे संज्ञानात विकास बढ़ता है बैसे-बैसे अवस्था mild किसी बिसेश अवस्था में बालक के समस्त ग्यान बिचारों विवारों के संगटन से एक सेट यानि समुच्छ तयार होता है जिसे प्याजे स्कीमा कहते हैं जिको किसी विशेष्ट अवस्ता में बालक के समस्त ग्यान विचारों बेवारों के संगठर को एक सेट यानि समुच्छ तयार होता है जिसे प्याजे स्कीमा कहते हैं सेट को यानि क्या किते हम सेट, मैं जिन चीजों को रिपीट कर रहा हूँ, समझ लो वहीं से जादा कोशन पूछे जाते हैं, हमने सिद्धान तो पढ़ने ही पढ़ने, सिद्धान ते के जलिए से कोशन कहा से आते हैं, वो हमें पता होना चाहिए, इन स्कीमाओं का विकास बालक के अनुवा पर पक्ता पर निर्वर करता है बालक के संज्याना तो विकास की चार वस्ता है आप से पूछा जाएगा बालक के संज्याना तो विकास की कितनी वस्ता है तो चार है अब वो कौन-कौन सी है वह एक, दो, तीन, और चार पहली अवस्ता है हमारी संमेदी पेशी अवस्ता या इंद्री गदिक अवस्ता जो हमारी होती है 0 से 2 पूर्व सक्री अवस्ता प्री ओपरेशनल स्टेज वो होती है हमारी 2 से 7 सब्सक्राइब कर्क्रीट और इसमें से बड़ा कोश्चन आता है साथ से 11 अब चारिक सक्री अवस्ता स्टेज और फॉर्मल और यह होती है हमारी 11 से 15 यह मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था सुरुगात में ही बता दिता प्रारम करते ही अब इनके बारे हम विस्तार से जानेंगे सम्वेधी पेशी अवस्ता या इंद्री गतिक अवस्ता यह संग्यानात्मक विकास की प्रथम अवस्ता होती है यह अवस्ता जनम से लेकर दो बरस तक अवस्ता चलती है जनम के समय बालक के वर सरल क्रिया ही करता है बच्चा इस अवस्ता में ग्याने इंद्रियों की साहिता से देखो जीरो से दोगा बच्चा ग्यानेंद्रियों की साहिता से बस्तू दुवनुई रसों वे गंद आधिका अनुव करता है। जीरो से यानि सून निसे दो साल का बच्चा कितना जाने का या आपको पता ही है। इस सरह क्रियाओं को ही प्याजे सहिच स्कीमा कहते हैं। इनहीं अनुबूतियों की पुन्रावर्टि के करण बच्चा संग्यानादबक आत्म साथ नव hai समायोजन की प्रिक्रिया है यानि आत्म साथ यहीं से जो बच्चा है, हमारा आत्म साथ वний समायोजन की प्रिक्रिया शुरू कर देता है, जब उस परवेस में उपस्तित उद् कमयदि पेची अवस्ता या इंद्री गतिक अवस्ता थी उसको भी प्याजए जी ने 6 इसी वस्ता में विवाजए किया था अब जो हमारी दूसरी व immense वार्ज़ ऑवस्ता आती है वह आती है पूर्व सक्रयात्मक अवस्ता जिसे कहते Amp प्री ऑप्रेशनल स्टेज यह सिद्धान खतम होने यानि कि बाद सारे सिद्धान में 30 सिद्धान आपको करवाऊंगा उसके बाद मैं आपको कुईज कराया करूंगा डेली 30 कोशन जिसे बच्चे दो बर्स साथ वर्स की बिष्था तक मानता है इस अवस्ता में दो उपर उपर उपरस्ता तक अपरएब्स अपरियों कि अफ़ल होती है प्रखणापित करना सीखता है मैं आपको बताना भूल गया जो पैवली अवस्ता थी हमारी से शंबेदी अवस्ता उसमें बस तु होता क्या यानि जो सूने से तो साल का बच्चाप दिमाग मुसके चाप प्रिंट शपने लगते यानि आगर आप उसे खिपा देते हो तो वह दुनने लगता है अगर आपने बैड के नीचे चुपा दिया है न अब दूसरा बच्चे आनुपरटल द्वारा सीखते हैं वो अनुक्रटल कि आता है बहुत ही बहुत ही है अब इसमें पूचा कैसे जाता है पहले तो जो बच्चा निर्जीव बस्तों को सजी बस्तों को समझता है वो कान से बस्ता होती है वह पूर्व सक्रेवस्ता होती है प्री ऑप्रेशनल स्टेज अब इसको कहते हैं कि आए जब बच्चे बिचार को ही यह कार देते हैं एक्स्रा लिग गया है बच्चे अपने बिचार यह यह अपने हैं यह अपने बिचार को सही मानते यानि एक और आपसे पूछा जाएगा कि इगो सेंटिज्म किस अवस्ता में प्याजेकी में पायाता है वो हमारा पूर्व सक्रेयात्मक अवस्ता पायाता है जिसे मैं लिख रहा हूं अंडरलाइन कर रहा हूं इस कोश्चन को बार बार देख आपने आपको तागत अगवर मानता है कभी सुपरमेन मानेगा कभी तो यानि इगो सेंटिज्म होता है अगर वह कहरा है तो मैं ही सही हूं इसे प्याजे नैं आत्मकेंद्रित का नाम दिया है अब नेक्स्ट पॉइंट बच्चे भासा सीखने लगते हैं बच्चे चिंद दो से साथ साल का बच्चा समझकर नहीं सीखता है यह पूसा जाता है बच्चा स्वार्ति नहीं होता है यानि बच्चा स्वारति की से अवस्था में अभी अपरिपक होने के काडवे समस्य समाधान के दोरा समस्य को केवल एक ही पच्छ को जान पाते हैं यानि उंको समस्य और मैं बताओं। जीन प्याजें नहीं काता। पहले हमारा विचार आता है कि पिर भापासा आती है यह नो ने कह था जीन प्याजे ने वाई गोर्ट की ने कहा था पहले भास आती है फिर बिचार आते हैं इसका तीसरी अवस्ता है हमारी मूर्द सक्री अवस्ता जिसे कॉन्फिरिट ओपरेशन स्टेज के ते यानि इस ने जो कॉशन बनके आता है यह आता है कि बच्चा या छातर तारकिक अवस्ता में कब सोचना इश्टार करता है। तारकिक अवस्ता से सोचना .. यह कौन ता था है higher तीसरी मूर्थ सक्रियात्मक अवस्ता या कॉंक्रीट ऑप्रेस्टेस इस अवस्ता की विश्यत्ताओं का वर्णिंद प्याजे कर्णुसा ने मुपकार से क्या जाता है इस अवस्ता साथ से ग्यारे वर्ष के चलती है यह मानी जाते हैं यह वाली एक लाइन बहुत अच्छी है मेहटपूर अधिक भियोर्ण वह यहर 27 वादी होते हैं तीस्री अवस्ता में बच्चे यह बालक भियोर्ण यथार्ट वादी होता है तर्भ सक्ती की छमता का क्लेवेयर सोनब लिद्वर्ण यानी जो तीसरी अवस्ता मेंमूर्ध समस्चाओं का समानदान भी गूण लेते हैं इस अवस्ता में बच्चे बस्तु है यह बस्तु है बस्तु को उनके गड़ों के आदार पर पैचानना सुरू कर देते हैं यानि जो मूर्थ या कॉन्कृट ऑप्रेशन स्टेज होती है इसी में बच्चे किस तरह से पैचानना स सुरू कर देते हैं आधार यानि उनके गड़ों के आधार पर चिंतन में क्रमबदिता का अभाब अभीवी होता है इस अवस्ता में बालक में कुछ चमता हैं बिक्सित हो जाते ही जैसे कंजर्विशन जिसे हिंदी में कहते हैं संरचट बहुत पूछा जाता है यह कोशन य उसे कंजर्विशन के सणरचड यानि हं थे जैसे कि बच्ची के सामने कद गिलास रख दिया अतना ऩिया रहे हैं फिर उसे हमने क्या कर दिया बहुत अतना ही यह जाते हैं संक्या लिक जाननाय बस बस्तों को गिनना-शूरू कर कर देते हैं यानि इसी अवस्ता में चात्र या बालक संक्या बोथ अधार्त गडित को जानना इस्टार्ट कर देता है इसमें केवल यह जान पाता है बालक कंप्रीड तू प्लस त्री यानि दो प्लस ती कितने होते हैं पांच अगर उससे यह पूचा जाएगा कि किस तरह से होते हैं वह इस अवस्ता में नहीं बता पाएगा आंसर बता देगा इसके अलावा क्रेमानुसार अवस्ता बर्गी करड़ करना और पारस्प्रिक संब्धनों आधी को जानने लगते हैं अब हम चलते हैं चौतिवस्ता पर जो मैं इसके कोशन लाओं गाँ प्याजे से उस अनुसार संग्यानात्मक विकास की चतुर्त वैं अंतिम विसेश्ता है निम्प्रिकार है बच्चा विसंगतियों को समझने की छमता रखता है इसमें जो चौति अबस्ता में जो कहां से कितनी तक होती है 11-15 जिसे कहते हैं बच्चे में बास्तविक अनुबवों को काल्पनिक रूप या प्रसितियों में प्रिच्छपित करने की छमता जाती है यानि वो कलपना करके सोचने लगता है बच्चा गटनाओं की प्रिकलपना बनाने लगता है और इन्हें सत्यापित करने का भी प्र सब्स확 हैं यह अर्थ का समझना कि सब्सक्राइब करता है में घृय कि यह अवस्ता बारे बच्छे बैस कोने तक चलती है यह वस्ता सज्ञानात्मक्क विकास की अंत्म है इस अंथ मथ अंतिम अत्म हो इस को पूछा जाता है कि जो संग्यानत में विकास की अंतिम अवस्ता कौन सी है वह हमारी ऑपचारिक सक्री की अवस्ता आयू बढ़ने के साथ साथ बच्चों के अनुवा बढ़ने लगते हैं पता ही है यह चीज़े उनमें समस्य समादान की छमता भी बिक्सत होती है उनके चिंतन में क्रबदिता आने लगती है इस अवस्ता में बच्चे का मस्तिक परिपग होने लगता है जो मस्तिक्ष को होता है न इसमें आपचारिक सक्री अवस्ता में स्टेज और फॉर्मल ऑपरेशन में उनका मस्तिक् हो जाता है अब development कुछ चीज़े हैं उनको मैं और यहां बता रहा हूं प्याजे ने अने सिध्धान्त अपने प्याजे ने अपने सिध्धान्त का प्रयोग सिच्चा के छेत्र में करते हूँ अनुकरण वस खेल की क्रिया को महत्व दिया है सिच्चों को अनुकरण वे खेल बदी से सिच्चक करना चाहिए प्याजे ने यही चीज कही है सिच्चों को अनुकरण यानि नकल खेल बदी से सिच्चक करना चाहिए यानि खेल कलाके बच्चों को सिखाना चाहिए प्याजे कहते हैं कि जो बच्चे सीखने में धीमी होते हैं उन्हें धन्न नहीं देना चाहिए सीधे सीधे आजाता है ये पूछने को किसने का है प्याजे के सिध्दान्त के अनुसार अभी पेड़ना और बालक दोनों ही अद्गम वे विकास के लिए अवस्ते के इन दोनों को सिच्छा में प्रियोग करना उचित होगा बच्चों को अपने आप करके सीखने का अफसर में प्रिदान करना चाहिए ये भी प्याजे नहीं कहा है 12 वर्स की अवस्ता के बच्चों को समस्य समाधन विदी से पढ़ाया जाना चाहिए आपको यह मैं सारी विदीवी करवाऊंगा पहले मैं सारे सिद्दान करा दूँ क्योंकि 10 से 12 वर्स की आयों तक आते आते बच्चों में यह चमता बिक्सित होने लगती है जो 10 से 12 साल का बच्चा होता है वो समस्य समाधन चीजों का निकाल सकता है विदी दुआरा सिच्चक वए अन व्यक्तियों को बच्चों की बुद्धी का मापन उसकी ब्यवारिक क्रियाओं के आयोक के आधरपन करना चाहिए बच्चों स्वय और प्रावरण में अन्ते क्रिया द्वारा सीथता है अत्य हमें सिच्चक माता पिता बच्चों के लिए प्रेडा दायक माहौल करना चाहिए यानि बच्चों के लिए ये तो हर मनुविग ज्यानिक कहता है कि बच्चों के लिए अच्छा माहौल अच्छा समाज विक्सित करना चाहिए इस सिद्दान्त के आदार पर सिच्चक अविवाबक बच्चों की तरक सक्ती तरक सक्ती तरक सक्ती वर पिचार सक्ती को पैचान सकते हैं अब थोड़ा मैं बात करूँगा इसमें कोशन किस तरह से आते हैं एक तो हमें पता चल गई है कि बस्तु इस्तायत वो पहली स्टेड पाइथा इसके पाइद बात चलती है कि एह केंद्रित इह कों से बस्था में होता है यह दूसरी अबस्ता में होता है एह केंद्रित जीप बादवी किस में होता है दूसरी में ठीक है जीब बाद भी होता है किस में केंद्री करड किस में होता है ये कोशन आते हैं कि बच्चा ये की तरह से सोच पाए केंद्री करड ये की चीज़ पे वो भी दूसरे में होता है ये चीज़ आपको समझ में आ रही है न जीबबाद, केंदिकड, एकेंदृत और पल्टावी याइनि याइनि जिसे जो बच्चा अगर चीजों को इधर से उधर समझना पाए ये भी कौन सी अवस्ता में होती है दूसरे में इस तरह से जो हमारे कोशन आते हैं एक और कोशन आता है कि आगमन विदी किस अवस्ता में होती है जो आगमन विदी होती है वो हमारी तीसरी अवस्ता में होती है निगमन तो अब जब आगमन विदी तीसरे में हो गई तो हमारे जो निगमन विदी होगी वो चौते में होगी हुआ निंगमन अवस्ता यह किसमे होगी जौतिय स्टेज में होगी आज हमने सिद्धान्त के वारे में इतना ही पढ़ा है जितना है और मैं सिद्धान्त के महतफूर्दत्ति लाउंगा और उसमें कोशन लाउंगा तो आपके सारे concept clear हो जाएंगे, सारी चीज़ समझ मैं जाएंगी कि हमें सिद्धान्द पढ़ने कैसे चाहिए अभी मैं भी नया नया पढ़ा रहा हूँ मगर question किस तरह से आते हैं यह मुझे पता है, मैं आपके लिए PPT खुदी बनाता हूँ, खुदी पढ़ाता हूँ आपको अगर अच्छी लगे तो उसे लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें और अगर मेरी कुछ गलतियां हो उसे भी माफ करें और सुदार का मौका दें धन्यवाद